अस्सलाम वालेकुम, this is Raheel Rauf और आज हम हैं Ibrahim Hyderi fish market में। और हमारी मौजूदगी Ibrahim Hyderi fish हम मार्केट में रेगुलर बेसिस पे होती है, वरना हम कोई समंदर में गए हो तो नहीं होती। और आज पीर का दिन है, मंडे है और 20 जून है। इब्राहिम हैदरी में आज प्रोडक्ट महंगा भी है और बनिस्बत पिछले दिन के संडे को प्रोडक्ट ज़्यादा भी था और कम और रेट में भी कम था। जाहिर सी बात है, जब मार्केट में प्रोडक्ट कम आता है, कश्तियां रेगुलर बेसिस की हैं, सिर्फ 20-25% कश्तियां चल रही हैं, बाकी कश्तियां बंद हैं। जून जुलाई का टाइम है और बहुत कम कश्तियां, छोटी छोटी, ये देखें, ये जो है ना, ये दुप्पे वाले छोटी छोटी कश्तियां ये चल रही हैं, क्योंकि जून जुलाई का टाइम है, हाई टाइड है। इसमें केकड़ा आ रहा है, ब्लू क्रैब आ रहा है, लेडी fish आ रही है, कपरतान डोरी का बहुत आ रहा है दो दरिया से। ये मॉल है, ज़मीर जामोट का ये मॉल है, यहाँ पे नीलामी होती है। ये fish Ibrahim Hyderi fish harbour या दक्के पे ये नीलामी की जगह है। अभी इब्राहिम हैदरी में आजकल काम, तरक्कियाती काम चल रहे हैं, लाइंस वगैरह डल रही हैं, रोड अल्हम्दुलिल्लाह कोने तक बिल्कुल सही हो चुका है। ये रोड भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी बन जाएगा। अभी हम देखते हैं ये कपरतान की लाट। ये कपरतान ब्रीम फैमिली की fish है, dandiya की नस्ल की मछली है, कपरतान है। डोरी पे जून जुलाई अगस्त बहुत ज़्यादा आता है, मई से आने लग जाता है। इसमें एक पाव से लेकर 100-150 ग्राम वाले साइज से लेकर एक पाव 4-5 दाने वाला और आधा एक किलो का भी रेयरली आ जाता है। और ये एक एक मछली डोरी की होती है, इंतहाई फ्रेश होती है। ये असर के वक्त की नमाज के बाद के मंजर है। जब हम इब्राहिम हैदरी में मस्जिद से बाहर निकलते हैं तो बहुत खूबसूरत नज़ारा देखते हैं, जहाँ पे बहुत सारी लांचें ओड़े खड़े होते हैं। तो हमने इसका शॉट आपके लिए बना लिया। बहुत ही बेहतरीन शाम का नज़ारा है और पानी फुल चढ़ा हुआ है और सामने भी जाल लग रहा था। देखिए कितनी खूबसूरत, कितनी बेहतरीन और कितनी शाइनी और कितनी चमकदार ए वन ग्रेड सुरमैया हैं। छोटी सुरमैया पिछले तीन दिनों में बहुत आई हैं, जिनका साइज 100 ग्राम से लेकर 500 ग्राम 600 ग्राम तक का है मैक्सिमम। और ये है कपरतान, दंदिए की नस्ल की मछली कपरतान। कपरतान इतना आ रहा है कि बहुत आ रहा है, पर रेट कम नहीं है। दुकानदार जो बंगाली मार्केट के हैं वो बहुत आते हैं, खारा दर से लोग आते हैं। ये काला dandiya है, अभी इसका रेट चढ़ा हुआ है। ये pompanofish है, pompanofish सुनाब मछली, बलोचों की अव्वलीन पसंद सोनाब मछली, जिसका रेट 500, 450, 500 में हमने ख़रीदारी की और 600, 650 हम चला रहे हैं। ये है पटास झींगा और टाइगर झींगे की मिक्स लॉट, और ये है इंडियन मैकरल fish यानी कि बांगड़ा और सिम मछली। ये है मिक्स लॉट जिसमें बांगड़ा, इंडियन मैकरल यानी कि बांगड़ा और उलड़ी सारम, छोटे सारम के बच्चे और बोरा fish और बक्का fish. ये मिक्स लॉट है। इब्राहिम हैदरी में मिक्स लॉट जाले में fish आता है, बिल्कुल फ्रेश झींगे के और मछली के जाल में तो छोटे प्रोडक्ट भी बहुत ज़्यादा लगते हैं। मछली फ्रेश होनी चाहिए, छोटी भी हो बहुत मज़ा करती है। ये देखें छोटा सना सुनाब मतलब pompanofish, ये देखें सुनाब मछली, pompanofish. ये मिक्स लॉट में ऐसी लॉट्स भी आती हैं जिसमें ये सुलेमानी मछली भी होगी, पल्ला मछली भी होगी। ये देखें पल्ला मछली है, छोटी पल्ला आती है। ये गेरी है, कांटे वाली मछली है, बंगाली खाते हैं। ये है पल्ला मछली की लॉट जिसमें 100 ग्राम से लेकर 50 ग्राम, 100 ग्राम से लेकर 250, 300, 400, 500 ग्राम तक के पल्ला मछली के दाने आते हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा फ्रेश होते हैं, बहुत ही ज्यादा फ्रेश। बड़े साइज की पल्ला अभी नहीं आती, अगस्त सितंबर के बाद आएगी, वो भी ज्यादा से ज्यादा 600-700 ग्राम, कभी कभार 1 किलो की, मगर 100 ग्राम से लेकर 500 ग्राम पल्ला आपको ज्यादातर इब्राहिम हैदरी में मिलेगी, जिसके लिए आपको 2-4 दिन पहले बोलना पड़ेगा। हम अपना नंबर आग, अ, video के शुरू वाले हिस्से में और आखिरी वाले हिस्से में चला देंगे। WhatsApp नंबर है, कांटेक्ट करें, मालूमात लें। और fish कभी शॉर्ट होती है कभी होती है, तो पहले से ऑर्डर देकर रखना पड़ेगा फॉर होम डिलीवरीज के लिए। और बाकी आप इब्राहिम हैदरी आए, हम आपको भरपूर गाइडेंस फराहम करेंगे। फिश हार्बर में आजकल प्रोडक्ट नहीं आ रहा है। ये देख सकते हैं बाम मछली, बाम मछली बाहर एक्सपोर्ट भी होती है, पंजाब भी जाती है। बहुत ही फ्रेश और बहुत ही जबरदस्त और बहुत ही ताकतवर ये है बाम मछली। और आ जाएं भाई, ये काले dandiya हैं, बहुत ही ज्यादा महंगे गए, क्योंकि खारादर वाले जो हमारे एक भाई हैं वो खारादर की मार्केट में इसको ले जाते हैं। पाँच हज़ार पे ये लौट गई थी। ये है छोटे हीरे और एक आधा आधा पाव वाले घिसरों की लाट। ये हीरे ज़्यादा बड़े नहीं है, एक एक पाव के 300 ग्राम ज़्यादा से ज़्यादा एक बीच वाला होगा। ये लॉट दो हज़ार रुपये की गई है। मुश्किल से तीन किलो मछली नहीं होगी और महँगी है। डोरी की मछली बिल्कुल महँगी है। दो दरिया से मार के लाए थे। ये है भाई कैप्टन दंदिया। कैप्टन दंदिया बहुत ही लाजवाब और डोरी का था। कैप्टन दंदिया जो है ना, वो एक अब रेयर मछली है। ये नीचे दुम मांस बोलते हैं बंगाली। और ये है इन वाइट इंडियन सैल्मन fish, रावस मछली। यहाँ पे तो ये छह सात सौ रुपए किलो मिल जाती है, इंडिया में ये अठारह सौ, सोलह सौ, पंद्रह सौ से कम नहीं है छोटे दाने। मछलियाँ कम थी, हमारी कोशिश होती है कश्तियों पे चढ़ के भी हम लोग को लेना पड़ता है प्रोडक्ट। कुछ चीज़ों की वहीं नीलामी हो जाती है, कश्तियों पे चढ़ के भी हो जाती है। जो मिडिल मैन होते हैं वो भी ज़्यादातर चढ़ते हैं। ये है मड क्रैब। मड क्रैब भी हमारे पास आते रहते हैं, लाइव आते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त आते हैं, मीडियम साइज भी आते हैं, लार्ज भी आते हैं, स्मॉल भी आते हैं, जिसके लिए पहले से ऑर्डर देना पड़ेगा। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही फ्रेशेस, लाइव बोलेंगे लाइव मिल जाएंगे। तो मड क्रैब बहुत ही ताकतवर है, एस्थमेटिक पेशेंट के लिए भी बहुत इसका सूप ज़बरदस्त है, इसको खा भी सकते हैं, प्रॉन मसाला मतलब क्रैब मसाला भी बना सकते हैं, मीठी है ये। ये है फर्रा मछली, मुलेट fish की एक नस्ल फर्रा मछली, इसको भी मुलेट fish ही बोलेंगे। सौ रुपए किलो तक में ये मिल जाएगी मछली। तो ये फर्रा मछली है, खाने में अच्छी होती है, हम फ्राई में अक्सर समंदर में खाते रहते हैं फर्रा मछली, हम छोटी मछलियां भी खाते हैं, बड़ी क्रिस्पी बनती है। ये अगेन एक कपरतान की लॉट, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही फ्रेश और डोरी के कपरतान हैं ये। देखें इनकी आंखें कैसी गोल्डन हो रहे हैं। डोरी का कपरतान, जाले का कपरतान आएगा वो वाइट होगा, ऐसे गोल्डन नहीं होगा। ये पीले पर वाला दंदिया भी मिक्स होकर आया है इस लॉट में, वाइट seabream. ये एक अलड़ी सारम की लॉट है, अलड़ी सारम, छोटा सारम के बच्चे हैं, क्वीन fish कहा जाता है इसको इंग्लिश में, स्टैंडर्ड नेम।
इसका क्वीन fish है, ये छोटे हैं, एक एक पाव वाले हैं, एक किलो में चार तीन आएंगे। ये अगेन एक कपरतान की लॉट ली गई हुई, कपरतान की लॉट, इसमें चार से पांच दाने वाला भी होता है। ये है tiger prawn, medium size tiger prawn, eight fifty rupees K G आपको पड़ेंगे, मीडियम साइज टाइगर प्रॉन। ये हमारे कस्टमर एक साढ़े तीन किलो का रावस का दाना है, ये एक्सपोर्ट क्वालिटी का रावस है और जितना भी आता है वो एक्सपोर्टर्स ले जाते हैं। हजार ग्यारह सौ रुपये हमें खरीदना, खरीदारी करनी पड़ती है क्योंकि एक्सपोर्टर का भी ये रेट है। और ये एक्सपोर्ट क्वालिटी लेडी fish है। ये उमर अनीस भाई का लास्ट वीक का ऑर्डर था जिसकी हमने क्लिप बना कर रखा था, तो हमने उसके साथ ये भी लगा दिया। बड़ी मछली महंगी भी चल रही है और आ भी नहीं रही। डाठी, ghissar जो एक्सपोर्ट के प्रोडक्ट हैं, जो बाय एयर एक्सपोर्ट कुवैत, कुवैत, दुबई, कतर जाते हैं, वो बेहद कॉस्टली हुए हुए हैं। ये इंडियन सैल्मन या रावस मछली है, एक साढ़े तीन किलो का, एक दो किलो का, तकरीबन साढ़े पांच किलो हो रहा था। और ये लेडी fish है, बहुत ही ए वन ग्रेड। ये शाम तक आई नहीं थी। हमारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं कि हमें वेट करना पड़ता है, इनको हमें शाम तक पहुंचाना था। हमने, मैंने तो कैंसल का मैसेज कर दिया था, फिर शाम में एक कश्ती नजर आई और मिल गई। क्योंकि बड़ी लेडी fish लेने जाएंगे तो वो बारह सौ, तेरह सौ, बल्कि कोई भी अपनी लॉट नहीं खराब करेगा। हम लोग इसको कंपनी वालों को भिजवाते हैं तो वो उसमें से ग्रेडिंग कर कर निकाल लेते हैं और छोटी मछली रख देते हैं। इसकी आठ सौ, नौ सौ रुपए खरीदारी हो रही है कंपनी की तरफ से। अगर हम इसमें सारी फिंगर की मतलब हंड्रेड ग्राम की हम सब निकाल लें, वो यू टेन का प्रोडक्ट होता है, वो तो पंद्रह सोलह सौ रुपए का प्रोडक्ट है अगर यू टेन लिया जाए तो। कम से कम अगर आप उसको ग्रेडेड निकालेंगे तो तेरह चौदह सौ तो कम से कम पड़ेगा, कम से कम। अगर फुल सारी ग्रेडेड आप सारी बड़ी मतलब दस पीस वाली लेडी fish, वो भी ए ग्रेड, मैं जाल की बी ग्रेड की बात नहीं कर रहा, ये वो लेडी fish है जो रात को कश्तियां जाती हैं, सुबह मार के लाती हैं। देखें इंडियन सैल्मन के कितने खूबसूरत और बेहतरीन पीसेस निकल रहे हैं। इंडियन सैल्मन यानी कि रावस मछली, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही मजेदार। इसको कड़क और क्रिस्पी बनाया करें। मछली में मसाला लगा के ना उस पे हल्की सी कोई चीज की कोटिंग कर लिया करें, जैसे कॉर्नफ्लोर हो गया। पहले के लोग बेसन वेसन लगाते थे, मुझे बेसन पसंद नहीं है, क्रिस्पीनेस नहीं आती। इस पे आप सेमोलिना भी लगा सकते हैं। सुरमई में लोग, कुछ इंडियन लोग सेमोलिना मतलब सूजी वगैरह लगाते हैं। मैं ये समझता हूं अगर आप हल्की सी मसाला आप जो चाहे कोटिंग करें, पर आखिरी में ना जैसे ऐसे दो बार ऐसे ऐसे कर कर रख कर मतलब हल्की सी कोटिंग कर दी ना, तो उसमें तेल ज्यादा नहीं घुसता घुसता और मछली अंदर से जूसी भी होगी। अगर डायरेक्ट आप उसको फ्राई पैन में डाल देंगे तो वो ऑयल में ख़राब होती है हमारे नज़र में, तो हल्की कोटिंग ज़रूरी है। ये आप बड़े पीसेस को करके देखिएगा। पर रामस मैं समझता हूँ हमें छोटे fish खाने में ज़्यादा मज़ा आया, मतलब एक डेढ़ किलो पाव वाले भी रामस बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही शानदार, बहुत ही मज़ेदार होते हैं और पीसेस भी कोई बुरे नहीं निकलते। इंडिया में ये रामस मछली इस साइज़ की बारह, दो हज़ार, above two thousand, two thousand above है ये। इसको वाइट इंडियन सैल्मन भी कहते हैं या रामस मछली भी कहते हैं। ब्लैक रामस का भी सीजन नहीं है, वो भी बहुत ही शानदार और बेहतरीन fish है। वीडियो देखने वाले कमेंट ज़रूर कीजिए और जिन्होंने अभी तक subscribe नहीं किया वो भी प्लीज़ subscribe कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें और बेल आइकन भी बिट बजा दें। <clears throat> तो हमारी मौजूदगी इब्राहिम हैदरी में होती है, अगर हम नहीं भी हैं तो आपको अब दो नंबर मिल जाएंगे एक दो वीडियो के बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से या आफ्टर जस्ट आफ्टर बकरीद हम नहीं भी होते हैं तो आपको हमारे पार्टनर साजिद खासखेली भाई का नंबर भी मिल जाएगा। और हमारी अवेलेबिलिटी इब्राहिम हैदरी में कभी-कभी तो 24 घंटे भी होती है, हमारी अपनी बोट भी आती है, तो आप कांटेक्ट कर कर किसी को और रिटेल में होलसेल में fish चाहिए तो नो इशू, आप आ सकते हैं, हमारे पास बैठे हैं, हम चाय पिए और अपनी पसंद से जो मछली आपको पसंद आती है हम आपको उसको इसकी इन्फो भी देंगे, उसकी क्वालिटी भी बताएंगे और बताएंगे कि इब्राहिम हैदरी में किस तरह किस क्वालिटी की fish आती है, और जिससे आपको अवेयरनेस भी मिलेगी और फिर आप किसी मार्केट से भी जाकर लेते हैं तो आपको उसकी क्वालिटी का भी अंदाज़ा होगा। तो ये हमारी पार्सल तैयार हो गए हैं उमर अनीस भाई के, के पास जाने के लिए। और ये हमारी कश्ती आई थी तो थोड़ा सा प्रोडक्ट हमने अपने लिए भी निकाला था, आखिरी जाल का प्रोडक्ट थोड़ा थोड़ा निकालते हैं, इतना नहीं खाते हैं। हमारी तो ख्वाहिशात पूरी हो जाती हैं समंदर में। seafood महंगा भी है, बेच देते हैं, मजदूरों को पैसे भी दे रहे होते हैं। आजकल तो खर्चे भी कभी-कभी नहीं निकल रहे होते और लोग समझते हैं मछली गर्मी है सस्ती होगी। ये तो शॉर्ट होते जाने वा-, मतलब ये तो नायाब चीज़ है, यहाँ पे अभी कदर नहीं है। एक्सपोर्ट जब सब कुछ होने लग जाए, देखें ये बंगाली कैसे लोड लोड करके जा रहे होते हैं। हमारे एक भाई हैं इस्माइल इलियास गोट से मछली लेने आते हैं, उनके बंगाली पाड़े में चलाते हैं, फ्राई की दुकान अलग चलाते हैं, उस पर अलग चलाते हैं दुकान में। तो तीन तीन चार चार ड्रम दो दो बार आकर। ये इब्राहिम हैदरी पे जामोट साहब लोगों की वजह।